Hey guys, my name is Nishant, welcome to my YouTube channel Arewa Genius. So दोस्तों, इस वीडियो में मैं बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में आपसे मैं बात करना चाहता हूँ। देखो दोस्तों, आप सबको मालूम है रेलवे में technicians, ALPs, JE and SSC की वैकेंसी आने वाली है नेक्स्ट ईयर। तो मैं आप लोगों को पहले ये बता दे रहा हूँ, जो वैकेंसी आती है वो ऑल ओवर इंडिया आती है और रेलवे जो है डिफरेंट जोन्स में बटा हुआ था। आप ड्यूरिंग एग्जाम्स एक पर्टिकुलर जोन में ही सेलेक्ट करके एग्ज़ाम दे सकते हो। अगर आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई होता है तो आप उसी जोन में आप अपनी सर्विस देंगे। तो ऐसे में स्टूडेंट्स के लिए जोन सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कैसे, मैं बताता हूँ। सपोज करो आप यूपी से बिलोंग बिलोंग करते हो और यूपी में गोरखपुर डिवीज़न में उतनी वैकेंसीज नहीं आई, तो इन केस आपको अपने सिलेक्शन के चांसेस को इंक्रीज़ करने के लिए हो सकता है आपको चंडीगढ़ डिवीज़न भरना पड़े, आपको अजमेर भरना पड़े। लेकिन जब आप देख रहे हैं, लास्ट डेटा से कंपेयर कर रहे हैं कि चंडीगढ़ और अजमेर का कट ऑफ बहुत हाई गया है और आपकी प्रिपरेशन उस अप टू द मार्क नहीं है, प्लस में आपको प्रिपेयर करते हुए कम से कम फोर टू फाइव ईयर हो गए हैं और आप पे एक जॉब लेने का भी प्रेशर है, तो इन दैट सिचुएशन आप लोगों को एक safe Zone Select करना चाहिए। safe Zone क्या होता है? safe Zone वो जोन होता है जिसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज भी ज़्यादा है, नंबर ऑफ सिलेक्शंस भी आपके ज़्यादा होने के चांसेस हैं, प्लस जो कट ऑफ होती है वो भी कम जाती है। सो इन दैट केस आपको वो जोन Select करना चाहिए। For example Siliguri zone, for example Secunderabad zone, for example Bangalore zone. So students, exam की प्रिपरेशन एक तरफ है, लेकिन जोन सिलेक्शन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट मायने रखता है। सपोज करो आपने 100 में से 70 मार्क्स ले लिए, बट आपके जोन की कट ऑफ 72 चली गई, जबकि हम देख रहे हैं साइड में ही मालदा जोन है, उसकी कट ऑफ 65 चली गई। तो आप अपने जोन में तो नहीं क्वालिफाई किए, बट अगर आप मालदा जोन भरते तो आप 100% वहाँ पे क्वालिफाई कर जाते, क्योंकि उसका कट ऑफ 65 गया है। तो ऐसे में दोस्तों आप लोगों को एक जोन सिलेक्शन के लिए एक एनालिसिस करना चाहिए। जोन सिलेक्शन के एनालिसिस करने के लिए उसमें नंबर ऑफ़ वैकेंसीज भी ज़्यादा होनी चाहिए, पिछले दो तीन पिछले ट्रेंड में उसका कट ऑफ भी बाकी जोन से कम जाना चाहिए। लेकिन अगर आपकी preparation up to the mark है, आप बहुत ही अच्छे हैं और आपका ये फ्रेश स्टार्ट है, आप नहीं चाहते कि यार मैं किसी दूसरे जोन में जाके सर्विस करूं, तो आप अपने ही जोन को फिल कर सकते हैं और आपने अभी स्टार्ट ही किया प्रिपरेशन करना, तो इट्स ओके फाइन। गर्ल्स के लिए भी मैं कुछ कहना चाहूँगा। गर्ल्स गर्ल्स कोशिश करें अपना होम जोन Select करने के लिए या फिर अपना neighbour by zone, so that वो अपने घर से कनेक्ट रह सकें या फिर किसी भी सिचुएशन में वो अपने घर आ सकें। बट बॉयज़ स्पेशली जिनको काफ़ी टाइम हो गया है प्रिपेयर करते हुए, उनके लिए जो जोन का सिलेक्शन करना बेहद इम्पोर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे आप लोगों को केयरफुली जोन का सिलेक्शन करना चाहिए।
रिगार्डिंग कट ऑफ को देखते हुए, नंबर ऑफ वैकेंसीज़ को देख। कुछ स्टूडेंट्स ऐसा Zone Select कर लेते हैं जिसमें कट ऑफ तो कम जाता है बट उसमें वैकेंसीज भी कम होती है, क्या पता उस दिन वो उलटफेर हो जाए, अपसेट हो जाए। सो, आपको एक सेफेस्ट ऑप्शन की तरफ जाना चाहिए। अगर मैं कहूँ पांच Zone जिनमें कट ऑफ्स बहुत हाई जाती है वो हैं चंडीगढ़ Zone है, अजमेर Zone है, यूपी का इलाहाबाद Zone है, and then Kolkata zone and then Mumbai zone. अगर मैं कहूँ पांच Zone जो सेफ़ हैं जिसमें कट ऑफ कम जाती है वो जम्मू है, सिलीगुड़ी है, चेन्नई है, सिकंदराबाद है, बेंगलुरु है, ये सब जोन्स। सो गाइस, आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू कीजिए। कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन पे नीचे पूछिए और मैं आपके डाउट्स को सॉल्व करूँगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Select your zone carefully, prepare.